का ये जो सारी田 गटना घटी ये इभी घटना है कि मन्सूख हिरण की इनको यह पहले से जानते थे और ये जो गाड़ी स्कॉर्पियो जा कि ये सकॉर्पियो मन्सूख हिरण से इनने खरीदी थी कि लेकिन पेमेंड नाहीं किया था और चार महने तक इनके पास ये गाड़ी थी नवंबर से लेकर तो फरवरी तक और फिर मनसूक ना इनको का कि आप या तो इसका पेमेंट कंप्लिट कर दीजिए या फिर गाड़ी वापस दीजिए तो उनका मैं और कुछ दिन रखूंगा उसके बाद वो गाड़ी उनके पास लाकर दी और फिर उनक से वापिस वो गाड़ी मंगाई गई जिस दिन ये गाड़ी बुलूर में उन्होंने वहाँ पर जहां पार्क की उन्होंने उस दिन आप देखिए ये गाड़ी में अगर ये गाड़ी चोरी होती तो कहीं न कहीं कोई टैंपरिंग होता कोई दर्वाजा जो लॉक है उसको खोला जाता है सब कुछ नहीं था क्यूंकि जानकारे की अनुसार मन्सुक को यह कहा गया था कि वहाँ पार्क करो चाबी लाकर हमको दो और सीधे वह चाबी यह सचिन वाजे ने ली उनको का कल जाकर आप एक कंप्लेंट रेजिस्टर कीजिए कि मेरी गाड़ी चोरी हुई है और जब कुरला पुलिस टिशन गए तो उनकी कंप्लेंट ली नहीं जा रही थी क्यूंकि कई बार पुलिस यह कहती है कि वह दो तीन दिन रुखिये उसक देख लेते हैं तो वहां पर जो कि आयो थे या जो वहां पर ड्यूटी ओफिसर थे उनको सचिन वाजे का फोन आया और उन्होंने कहा कि तुरंथ अभी के अभी यह क्राइम रेजिस्टर करिए और रेजिस्टर होने के बाद मुझे इतल्ला दीजिए और इतल्ला उनको द मनसूख हिरन को उसके बाद किसी और ने इंट्रोगेट नहीं किया तीनों दिन मनसूख हिरन को वाज़े ही इंट्रोगेट कर रहे थे और उनके इंट्रोगेशन के बाद मनसूख को वाज़े नहीं यह बताया कि तुमको और एजन्सीज इंट्रोगेट कर सकती है इसलिए एक कंप्लेंट कर दो और अपने पहचान के लॉयर के पास वो खुद मनसुक को लेकर गए और मनसुक से कंप्लेंट करवाई कि मुझे अलग-अलग लोग बुलाते है मेरी बड़े पैमाने पर मुझे पुलीस से तकलीफ है और अपना भी नाम उसमें डलवा लिया और वो सीएम को बेजा वो ग्रोह मंत्री को बेजा तो इसका मतलब एक प्रकार से सारी एलेबाय यह तैयार हो रही थी और जिस दिन मनसुक को रात में एक फोन आया कि गावडे ने आपको बुलाया है और उनको जिस इलाके में बुलाया वो वही इलाका है जिस इलाके में सचिनवाजे के उपर एक्स्टर्शन का केस लगाए उसी इलाके में उनको बुलाया गया और उसके बाद दूसरे दिन उनकी लाश मिली और हमारा तो ये मानना है कि मंसू खिरन को वही पर मार दिया गया मारने के बाद उनकी लाश खाड़ी में फेकी गई और इसमें सबसे महतुपुन बात ये है हाई टाइड में उसको फेकने की कोशिश हुए अगर ये लाश हाई टाइड में फेकी जाती तो ये वापिस ही नहीं आती तो ये होता कि मंसू खिरेन ये पुलीस के दबाव में या पुलीस जो बार-बार पुछताच कर रही है उससे नाराज होकर कई भाग गया मैंने दो मैने बाद ये बाद ठंडी हो जाती आधे घंटे का डिफरंस आया उनके कैलकुलेशन में और हाई टाइड की जगल लो टाइड आया आधे घंटे के कारण और मंसू खिरन इनकी जो लाश है वो वही पर रही वो बहकर नहीं गए अभी कुछ थियरीज लाने की कोशिश की जा रही है लेकिन कुल मिलाकर अगर हम पोस्ट मार्टम की रिपोर्ट को देखे तो इसमें ध्यान में आता है कि ये इतने रुमाल उनके मुँ में कैसे आये एंटी मॉर्टम इंजूरीज ये ऐसी जगह पर है कि जिससे बिल्कुल स्पष्ट रूप से दिखता है कि कहिना कई बहुत दबा के बांधा गया है उनका दम घुटे इतना वो रुमाल और सारी चीजे बांधी गई है और जो पोस्ट मार्टम रिपोर्ट मैंने देखा उसमें उनके लंक्स में पानी नहीं आज मीडिया में कोई रिपोर्ट देख रहाता कि कोई और अगर पानी में गिरकर वो मरे तो लंक्स में भरपूर पानी होना चाहिए लेकिन वह दिखाई नहीं पड़ता है तो सीधा मतलब यह है कि उनकी हत्या हुई